COVID-19 के टाइम पे कई हो की जिन्दगी बचाने वाला Pulse Oximeter आईए जानते हैं कि ये क्या है Pulse Oximeter और ये कहां से आए हैं Pulse Oximeter जो हमारी बॉड़ी की SpO2 लेवल यानि Oxygen Saturation को मिजर करता है इसका Error 2% से लेकर Maximum 5% टक होता है इसका invention Glenn Allen भहिया ने किया था कब? 1940 में लेकिन उन्होंने इतना टफ इसकी टेकनलोजी बना दी थी कि इसका इस्तमाल करना बहुत ही कठिन हो गया लेकिन Japanese लोग तो बड़े तेज हैं 1972 में Japanese Bio Engineer की खोपड़ी घूमी जिनका नाम था टाकव आवयागी इन्होंने उस टेकनलोजी को कठिन से बना दिया आसान लेकिन भहिया तब भी ये famous नहीं हुई ये famous तब हुई जब 1987 में US की administration of general anesthetics ने इसको accept कर लिया उसके बाद वहाँ के operation theaters दे उठकर आज हमारे normal hospitals के counter पे आपको मिल जाती है